नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है मेरे चैनल टेक्निकल मनीष 90 में। दोस्तों, काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे कि सर आप थोड़ा सा 3.3 पे आप वर्कआउट करो। तो एक्चुअली में मेरे पास जेनसेट अभी अवेलेबल नहीं है, बट मैं आपको थ्योरेटिकल कुछ बताने का कोशिश किया हूँ और मैं आपको ये समझा रहा हूँ कि कैसे क्या कनेक्शन होते हैं। तो ये सारा कुछ मैंने आपके लिए एक वीडियो बनाया है 3.3 का ऑल कनेक्टर और के बारे में, और नेक्स्ट वीडियो में मैं भी आपको और कुछ बताऊंगा। तो दोस्तों, मैंने अभी आपको वीडियो बनाया है, आशा करते हैं कि आपको पसंद आएगा। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं अपना वीडियो। और दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हो, ये 3.3 का H M I three two zero control system है। इसमें दोस्तों ये छः बटन जो राइट साइड में आपको दिख रहा है, तो ये मैनुअल, ये सिलेक्शन करके आप इसे अपना स्टार्ट करते हो, ये स्टार्ट बटन है। और ये इसके राइट साइड में आप देखो ये ऑटो बटन है, ऑटो सिलेक्शन में, और ये रहता है ऑटो और मैनुअल सिलेक्शन के लिए। ये अपना सी बी ओपन और इसके बगल में देखो सी बी क्लोज, ये फीडबैक अपना पार्लर में अपना ये काम करता है, पार्लरिंग सेटअप में ये रहता है। उसके बाद ये स्टॉप बटन है, तो स्टॉप से आप इंजन को बंद कर सकते हो। ये अपना रीसेट बटन होता है, जैसे फॉल्ट कोड कोई आता है तो इससे आप रीसेट करते हैं। ये अपना होम बटन होता है जिससे इसका मेनू पेज खोलता है। ये अपना ओके सिलेक्शन बटन होता है। उसके बाद में ये चार बटन जो आपको दिख रहे हैं, ये स्क्रॉलिंग के लिए होता है, left left right up and down. उसके बाद ये चार बटन जो आपको दिख रहा है, ये सिलेक्शन बटन होते हैं। तो ये दोस्तों अपना H M I three two zero का ये अपना ओवरव्यू है, इसमें ये ये बटन होते हैं। अब मैं आपको बेसबोर्ड दिखाता हूँ कि बेसबोर्ड में कितने कनेक्टर होते हैं और उसका कनेक्शन कहाँ कहाँ पे होता है। ये अपना 3.3 बेसबोर्ड कार्ड है, इसमें टोटल 14 कनेक्टर होते हैं और 14 कनेक्टर का एक एक कनेक्टर के बारे में आपको मैं बता रहा हूँ कि किसमें कौन सा कनेक्शन कहाँ कहाँ पे होता है और इसमें क्या क्या फीडबैक आता है और क्या क्या फीडबैक जाता है। तो दोस्तों हम लोग ऊपर से अब स्टार्ट करते हैं। तो जैसा ये अपना J twelve C T connection है, उसके बगल में ये जेनसेट वोल्टेज सेंस, और उसके बगल में आप देखो जे ट्वेंटी अपना जेनसेट कनेक्शन, ये अपना J twenty five display connection, उसके नीचे में आप देखो ये जे ट्वेंटी सिक्स, ये हार्नेस इंटरफेस इंजन कंट्रोल का होता है। और ये अपना T B three customer input output, T B one customer input, और उसके बाद में ये देखो ब्रेकर कंट्रोल कनेक्शन यहाँ से किया जाता है। और उसके बगल में ये वाला आपको दिख जाएगा ये आप देखो टीवी कस्टमर कनेक्शन, उसके बाद में अपना ये देखो TV ten breaker status connection, और उसके बाद में ये सर्विस टूल, और इससे दो काम लेते हैं हम लोग, किसी सिस्टम पे अपना डाटा लॉगर भी चला सकते हैं। ये अपना कैलिब्रेशन के लिए सिस्टम लगता है यहाँ पे पीसी के लिए। ये अपना देखो एनालॉग यानी बार ग्राफ के लिए ये यूज होता है। और ये अपना जो है बस वोल्टेज, बस वोल्टेज ये सिंक्रोनाइजिंग में काम करता है। तो ये अपना ये ओवरव्यू रहा। अब मैं आपको फर्स्ट में दिखाता हूँ ये अपना टीवी वन कस्टमर कनेक्शन। इसमें जो मेन चीज़ आप लोग को हमेशा जो प्रॉब्लम में आप लोग बार बार फेस करते हो कि कहीं कहीं हमको कॉल आता है रिमोट स्टार्ट, तो रिमोट स्टार्ट इसमें देखो आपको दिख जाएगा कि टीवी वन का ten remote start return and TV eleven पे आप देखो रिमोट स्टार्ट। यानी मैं आपको बार बार दिखाता हूँ ओपन सर्किट क्लोज सर्किट के बारे में। तो जैसे आप इसको ऑटो में दबा करके और टेन पे जो सप्लाई है, जो टेन पे सप्लाई है उसको हम लोग इलेवन पे अगर सर्किट में देते हैं तो ये वाला अपना इंजन रिमोट स्टार्ट होता है। मैं आपको एक डायग्राम भी इसको अभी दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये जो अपना remote panel NO contact TV eleven और टीवी टेन, तो मैंने आपको टीवी वन का टेन और इलेवन ये आपको मैं दिखा रहा हूँ इसलिए कि ये देखो ये एनओ सर्किट में है, जैसे ये एनसी होगा तो अपनी सप्लाई जो है वहाँ पे रहेगी तो वो वो रिमोट स्टार्ट हो जाता है। यानी ये एनसी हुआ तो ये वाली सप्लाई यहाँ पे ट्रांसफ़र होनी चाहिए। वैसे ही remote emergency stop switch NC contact, तो इसमें क्या है कि जैसे ये 15 और 16 ये एनसी रहेंगे तो आपका रिमोट या कोई भी इमरजेंसी जो होता है ये शो नहीं करेगा। जैसे ही ये एनओ होगा वैसे ही आपको इमरजेंसी दिखाने लगता है। तो इसमें आपको कभी कंफ्यूज नहीं होना है और इसको आप नॉर्मल वे में काम कर लेना है। जैसा कि मैंने आपको पीछे दिखाया, ये आप देख पा रहे हो कि इमरजेंसी 15 और 16 यहाँ पे आपको दिख रहा है remote emer emer remote E stop return, remote emergency stop NC. तो ये कॉमन रिटर्न टीवी फोर जो भी ये आपको देख रहा है, इसमें आपको निगेटिव अलग से देना रहता है। आप कहीं भी मान के चलो कि रिटर्न इसमें निगेटिव सप्लाई रहेगा उसी समय तक ये अपना जो है क्लियर। अब मान लो कि पांच जगह आपका इमरजेंसी लगा हुआ है तो सीरीज में रहेगा और आपको ये क्लियर करके आपको वहाँ पे चेक करना रहता है कि इमरजेंसी कहाँ से कैसे सप्लाई ब्रेक हो रही है। अगर जब ब्रेक होता है तो ये अपना दिखाना रिमोट इमरजेंसी दिखाएगा या लोकल इमरजेंसी दिखाएगा, उसके तहत आपको दिखाता है। उसके बाद मैं एक चीज़ और आपको दिखा रहा हूँ कि ये देखो टीवी वन का जीरो फोर, ये क्या था रेडी टू लोड।
दोस्तों, इसका कनेक्शन आपको मैं बता रहा हूँ कि जो एलटीए पंप जो इलेक्ट्रिक वाले आ रहे हैं उसमें इसका जैसे इंजन स्टार्ट होगा और रेडी टू लोड ये होगा तो इसके बाद से ये अपने रिले को ऑपरेट कराती है और वहाँ से अपना M P C B M P C B एक लगा हुआ रहेगा, वो अपना ऑन होगा और उसके बाद में ये एलटीए पैनल चलना स्टार्ट होता है। किसी किसी इंजन में ये अपना रेडी टू लोड अपना एमएफ पैनल में भी एक सर्किट बना करके ये दिया जाता है। उसके तहत रेडी टू लोड में जैसे ये अपना सीबी ब्रेक और ये अपना सिंक्रोनाइजिंग में भी आप जाओगे तो रेडी टू लोड जब तक सप्लाई नहीं आएगी तो अपना कोई भी ये कॉन्टेक्टर होता है वो क्लोज नहीं होता है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान रखना है। बाकी इसमें आप देख लो सारे कुछ आपके नॉर्मल ही आपको दिखेंगे जो आप लोग काम करते हो। ये जो आप देख रहे हो ये अपना T V three customer input output connection होता है। इसमें मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि इसमें कॉन्फ़िगरेबल आउटपुट और इसका स्टेटस ये बताता है। मान लो कि जैसे आप कोई भी कोड इसमें, जैसे कि आप कोई भी सिस्टम इसमें अपने थ्रू कोई जनरेट कराते हो तो इसका स्टेटस बताएगा। तो ये इनपुट जो होता है निगेटिव बेस पे काम करता है। आपको जहाँ तक 80 परसेंट इसमें जो फीडबैक लेता है ये कमिंस का 3.3 कंट्रोल सिस्टम, ये क्या होता है निगेटिव ही लेता है। कहीं कहीं पे आपको कुछ ऐसी चीज़ों जो है जैसे कूलेंट लेवल सेंसर वगैरह में क्या होता है ना कि ये पॉजिटिव लेता है, और बाकी जो अपना एन ओ एन सी पे जो काम कराना रहता है उसमें एट्टी परसेंट मैं आपको दिखाऊंगा, एक अलग से और वीडियो बनाऊंगा जिसमें अपना सिंक्रोनाइजिंग कराएंगे, उसमें आपको हम क्लियर बताएंगे। तो कॉन्फ़िगरेबल यहाँ पे देखना आपको ये दिख जाएगा कि ये देखो ये रिटर्न, ये use signal return for switch input work with T B three का नाइन एंड टी बी थ्री का टेन, ठीक है। तो ये क्या होता है कि जो फीडबैक कॉइल जब ऑन होता है तो उसका एक सिग्नल यहाँ पे आता है और ये शो करता है। उसके तहत ये आउटपुट, ये रिटर्न वाला फर्स्ट वाला जो दिख रहा है आपको, ये उसका आउटपुट है, और सेकंड में ये जो बाकी बाकी जो ये अपना इनपुट है। वही चीज़ मैं आपको नीचे भी दिखा रहा हूँ, ठीक है। ये कॉन्फ़िगरेबल इनपुट स्विच ये जो होता है नॉर्मली ये ट्रांसफ़र जेनसेट अंडर सम, ये जो इग्नोर, ये क्या चीज़ है ना कि ये फीडबैक यहाँ तक आती है। उसके बाद में ये चीज़ आपको ये समझ में आ गया कि ये इसमें क्या-क्या और चीज़ें हैं। तो इसमें आपको कोई भी चीज़ जो है वैसा नहीं है कि जो आपको समझ में नहीं आए। अगर समझ में नहीं आता है तो आप हमको कमेंट में बताना, मैं अलग से जो अपना व्हाट्सएप का ग्रुप बनाया हूँ उसमें आपको ऐड करके क्लियर से मैं इसको समझाऊंगा और एक ऑनलाइन क्लास भी लूँगा सभी के साथ में। मैं ऑनलाइन बात करके इसको मैं एक हफ्ता में एक दिन मैं आप लोगों के लिए कुछ समय निकालूंगा और उससे मैं आप लोगों के साथ डिस्कशन करूंगा।
तो ये जो चीज़ें हैं ये आपको समझना चाहिए कि ये फीडबैक इसमें ये पीसी ले, ये सॉरी पीसी नहीं, ये अपना सिस्टम लेता है कि हमारा क्या स्टेटस है। जैसे अपना पार्लरिंग में जाएंगे, जैसे सिंक्रोनाइजिंग में, तो उसमें क्या है कि जो भी अपना रिटर्न जो फीडबैक होता है उसी के तहत ये अपना काम करता है, ठीक है। तो ये आपको हम आशा करते हैं कि टीवी थ्री का कस्टमर आपको ये कनेक्शन जो है इनपुट आउटपुट का ये आपको समझ में आ गया होगा। और हम अभी आपको नेक्स्ट लेकर के चलते हैं, उसमें क्या-क्या होती है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। ये जो आप देख पा रहे हो TV five breaker control connection है। इसमें क्या है आप देखो क्लियर वे में आपको ये देख रहा होगा, फर्स्ट में टीवी फाइव के जीरो वन पे circuit breaker control close NO, ठीक है, उसका ये कॉमन है। तो यानी हम जो फीडबैक लेते हैं तो यहाँ से कॉमन वहाँ से निकलता है, ये इनपुट होगा उसका, वो आउटपुट होगा, ठीक है। ये टीवी थ्री, ये टीवी फाइव का थ्री यूज़ नहीं है। उसके बाद में फोर पे देखो सर्किट ब्रेकर ओपन, ये एनसी, ठीक है। उसके बाद उसके बाद सिक्स में देखो इसका ये कॉमन है, उसके बाद फाइव और उसके बाद सिक्स देखो इसमें क्या है, utility breaker close control NO और इसका ये कॉमन। तो ये क्या होता है कि इसमें जो भी अपना contact for closing genset breaker rating five ampere thirty volt DC, उसके बाद में ये आप देखो ये contact for opening genset breaker rating five ampere और उसके बाद contact for closing utility breaker rating five ampere और ये देखो contact contact for opening utility breaker rating five ampere. इसमें आपको समझ में आ रहा है कि जैसे एक सर्किट ब्रेकर क्लोज कंट्रोल, तो इसमें क्या होता है कि ये जो सिंक्रोनाइजिंग में ब्रेकर को मैंने जो दिखाया था open circuit open CB open और सीबी क्लोज, यानी सर्किट ब्रेकर ओपन और सर्किट ब्रेकर क्लोज। तो ये क्या होता है कि ये ये ऐसा कंट्रोल सिस्टम है जिसके तहत आप इसको ब्रेकर को कंट्रोल भी कर सकते हो। तो इस कंट्रोल के द्वारा हम लोग अपना जो है ब्रेकर को कंट्रोल भी कर सकते हैं। तो इसमें ये इन सब चीज़ों को ध्यान रखना है कभी भी। और ये आपको अगर सिंक्रोनाइजिंग में आप जाते हो कभी तो ये सब अपना फीडबैक कहाँ से आता है, कैसे आता है, ये आपको जानना ज़रूरी होता है। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में सिंक्रोनाइजिंग का जब वीडियो बनाऊंगा उसमें आपको क्लियर मैं करके बताऊंगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट टीवी कनेक्शन के बारे में आपको मैं बताता हूँ।
ये जो आपको T B seven genset bus utility voltage sense दिख रहा है, इसमें आपका टोटल देखो चार वायर लेफ़्ट लेफ़्ट साइड और चार वायर राइट साइड। तो क्या है, ये PCC में ऑलरेडी लगे हुए रहते हैं। आपका एक दो तीन चार जो OEM connection दिख रहा है, इसमें क्या होता है कि एक वही वायर से ये इनकमर वोल्टेज सेंस बोलते हैं इसको। जैसे आप सिंक्रोनाइजिंग में जाओगे कहीं पे काम करने के लिए तो इसको इनकमर वोल्टेज बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि genset bus line one voltage और यूटिलिटी लाइन वन वोल्टेज, तो इसमें 600 वोल्ट तक डायरेक्ट कनेक्ट ये होता है। इसमें डायरेक्ट मैंने आपको ऊपर भी दिखाया था। इसमें क्या होता है कि जेनसेट और इसका जो भी वोल्टेज अपना जो लोड पे चलता है ना, जैसे अपना फीडबैक क्लोजिंग के लिए चाहिए, वो यहाँ से ये अपना सेंस करता है। उसके आप ठीक नीचे में देखो जेनसेट अपना दो नंबर पे आपको जो दिख रहा है वन हो गया, और ये दूसरा देखो तो genset bus line two voltage और यूटिलिटी लाइन टू वोल्टेज, ये भी सेम चीज़ है। ये देखो ये उसके नीचे में आपको दिख रहा होगा टी बी सेवन का थ्री जेनसेट और ये यूटिलिटी का, और उसके नीचे में अपने को दिख रहा है न्यूट्रल। तो ये क्या है कि फेस न्यूट्रल ये दोनों फेस टू फेस और उसके बाद में फेस टू न्यूट्रल ये जज करता है, और ये उसके बाद में ये अपना आगे अपना सर्किट ब्रेकर को क्लोज और ओपनिंग कराने के लिए यहाँ से ये सेंस करता है। तो आप लोग को ये जानना ज़रूरी है कि ये वोल्टेज कहाँ से कैसे सेंस करता है। तो चलिए हम नेक्स्ट चलते हैं और आपको नेक्स्ट अभी हम देख रहे हैं T B eight customer connection. दोस्तों इसमें जो आपको फर्स्ट में ये देखो टी बी एट का जीरो वन, ये डिस्क्रिएट इनपुट मैंने वन थ्री ज़ीरो टू के कार्ड में भी आपको बताया था कि डिस्क्रिएट इनपुट जो होता है ये अपना बैटरी का निगेटिव, बैटरी का समझ लो या निगेटिव जो कि ये अपना रहता है negative. Discrete input work with देखो लिखा हुआ ना फाइव टी बी फाइव, तो यहाँ पे आपको देखने का रिमोट फॉल्ट रीसेट। इससे क्या होता है कि कहीं भी आप मतलब कि बाहर में आप एक स्विच लगा सकते हो और उससे अपने को रिम रीसेट के लिए आप उसको दबाओगे तो अपने जो भी इसके में फॉल्ट रहेगा वो आप रीसेट कर सकते हो रिमोट में बिना जेनसेट को छुए हुए दूसरे जगह से। और वही चीज़ देखो आपको डिस्क्रिएट इनपुट आपको नीचे में और एक दिख रहा है, ये वर्क विथ टी वी सिक्स। तो टी वी सिक्स क्या है ये आप देखो start type emergency non emergency start type, तो ये क्या है। और इसके बाद में आपको देखो ये जो है उसके नीचे में ठीक तीसरा डिले ऑफ, जैसे कि लो साइड, जैसे हम लोग इंजन को स्टार्ट करते हैं और cool down cool down time होता है तो इससे हम लोग उसको कर सकते हैं। उसके ठीक रिमोट फॉल्ट हो गया, स्टार्ट, उसके बाद स्टार्ट टाइप हो गया, उसके बाद कॉन्फ़िगरेबल, ये अपना जो इनपुट होता है ये अपना कस्टमर के डिमांड पे इनपुट इसमें दिया जाता है। उसके बाद में ये भी आपको नीचे में देखोगे नाइन टेन, ये भी कॉन्फ़िगरेबल ये आउटपुट है। इससे अपना कुछ भी अपना जो इनपुट के लिए लेना है इससे हम लोग कॉन्फ़िगरेबल आउटपुट भी ले सकते हैं। और उसके बाद में नीचे देखो ये low side relay driver work with TV one one का फाइव, तो वन का फाइव में क्या है, तो ये देखो रिमोट फॉल्ट रीसेट। तो ये जो डिस्क्रिएट इनपुट उसके बाद में आपको नीचे भी देखेगा, कहीं भी आप कमिंस के जनसेट में आपको इस टाइप से मिले कि डिस्क्रिएट इनपुट, इट मीन्स कि ये जो है ये आउटपुट और इनपुट जो भी होगा ये निगेटिव होगा, तो डिस्क्रिएट इनपुट। और ये आपको समझ में आ रहा है, जैसे कि इसमें मेन मेन जो चीज़ें हैं आपको कहीं पे अगर फॉल्ट रीसेट करने के लिए बनाना है तो आप रिमोट फॉल्ट रीसेट ये अपना देखो टीबी एट के फाइव में, ठीक है, तो इनसे आप कर सकते हो, ठीक है। और इसके अलावा हम लोग नेक्स्ट चलते हैं और आपको मैं दिखाता हूँ और भी बहुत सारे टीवी हैं, तो मैं आपको एक एक करके सबकी जानकारी दे देता हूँ ताकि आप काम करोगे तो इजी वे में काम कर सकते हो। तो हम लोग नेक्स्ट चलते हैं। ये जो आपको TV ten breaker status connection दिख रहा है, इसमें अपना ब्रेकर का पोजीशन का पता लगाया जाता है कि कौन सा ब्रेकर किस पोजीशन में है, और इसके द्वारा ही अपना ये कमांड देता है कि कौन से ब्रेकर को ओपन और कौन से ब्रेकर को क्लोज करना है। जैसे आप ये फर्स्ट में देखो टी बी टेन के वन में return use as signal return for switch input work with T B ten three, T B ten four and T B ten five, यानी ये रिटर्न है, यानी बैटरी का निगेटिव है, और ये जो फीडबैक लेगा, ठीक है, ये पोजीशन जैसे आप देख रहे हो इसमें दूसरा तीसरा जैसे लिखा हुआ है ना टी बी टेन का three utility C B position a switch, मतलब कि यूटिलिटी का जो सी बी है उसका position switch A and switch देखो उसके बगल में ये जो है बी, और उसके नीचे में देखो यूटिलिटी सी बी ट्रिप स्विच, तो utility mains breaker 86 relay aux a contact, ठीक है। तो ये सब जो सिंक्रोनाइजिंग में ये ब्रेकर का स्टेटस आप इसी के द्वारा ये कंट्रोल सिस्टम को पता चलता है कि हमारा कौन सा ये ये अपना क्लोज है, ये फीडबैक लेता है और फीडबैक देता है। और ये सीबी को अपने सर्किट ब्रेकर को कंट्रोल इसी से, इसी के थ्रू करता है। उसके बाद में आप देखो टी वी टेन के टू रिटर्न यहाँ पे भी आपको दिख रहा है, क्योंकि यहाँ से देखो वन दिखा था, यहाँ पे आपको टू दिख रहा है। इसमें भी use as a signal for switch input work with T V ten का सेवन टेन, यानी ये निगेटिव है, इस ठीक है। तो इसमें भी position switch A, position switch B, ये जेनसेट के लिए यूज हो रहा है यहाँ पे नीचे में, ठीक है। और उसके बाद में देखो यहाँ पे भी ट्रिप है और ये सिग्नल मोड वेरीफाई। तो इन सब चीज़ों को आपको पार्लरिंग सिंक्रोनाइजिंग में बहुत भूमिका होता है। आप इसको सिंक्रोनाइज करने जाओगे तो बहुत सारे आपको फेस एंगल सारा कुछ मिलाना पड़ता है, ड्रूप सेटिंग। तो एक दिन का तो है नहीं कि मैं आप लोगों को बता दूं, लेकिन ये मैं ये कनेक्शन बता रहा हूँ और मैं आगे आपको नेक्स्ट टीवी दिखाता हूँ और उसमें बताता हूँ कि और उसमें क्या है। ये अपना J twelve connector genset C T input, तो ये आप देखो इसमें अपना छः पिन का कनेक्टर ये है अपना, तो वन थ्री जीरो टू से लेकर जीरो फाइव जीरो सभी कंट्रोल सिस्टम में या कमिंस कैट किसी में भी जाओगे तो आपको ये चीज़ मिलता है। तो इसमें आप देखो C T one, C T two, C T three, C T one common, C T two common, C T three common. तो सी टी आपको पता ही है कि कैसे चेक करते हैं, अगर नहीं है तो भी आप देख सकते हो C T X one, C T two X one, C T three X one, ये जो चीज़ें होती हैं उसके ये पॉजिटिव होते हैं और ये कॉमन होते हैं। जैसे लोड वेरिएशन होता है तो यहाँ से अपने को सी टी वन एक्स वन से फीडबैक इसको जाता है। आप मान लो कि किसी इंजन में आपको लोड नहीं बता रहा तो इट मीन्स इस वायर में भी प्रॉब्लम हो सकता है या सी टी फॉल्ट हो सकता है। तो आप एक एक करके आप इसको चेक कर सकते हो इजी में, इससे कोई दिक्कत नहीं है। चलो अब लोग नेक्स्ट टीवी में चलते हैं और देखते हैं। ये जो आपको कनेक्टर दिख रहा है J twenty two genset voltage connector है। इससे क्या होता है कि ये जो कंट्रोल बोर्ड है इससे अपना वोल्टेज को सेंस करता है। तो जैसे जे ट्वेंटी टू का वन देखो line one alternator terminal R U V W and R Y B, और उसके बीच नीचे में देख रहे हो आप न्यूट्रल। तो इसमें क्या होता है कि ये लाइन टू लाइन और लाइन टू न्यूट्रल ये इन चीज़ों को सेंस करता है। और जो अपने यहाँ पे जेनसेट कंट्रोल सिस्टम में जो फॉल्ट कोड आते हैं जैसे लो एसी वोल्टेज या हाई एसी वोल्टेज, तो ये इसी के द्वारा सेंस करके ये देखो आपको दिख रहा है पिन वन पिन फोर, तो यहाँ पे चार पिन होते हैं और यहाँ से ये वोल्टेज सेंस करता है। और चलो मैं नेक्स्ट आपको दिखाता हूँ।
ये जो आप देख रहे हैं J twenty genset input output connector है ये। तो इसमें एक नंबर में आप देखो चेचिस ग्राउंड, ठीक है। इसमें बैटरी का निगेटिव नहीं रहेगा, इसमें चेचिस ग्राउंड दिया जाता है। उसके ठीक नीचे में आप देख रहे हो तो उसमें आपको बैटरी प्लस रिटर्न यानी बैटरी निगेटिव, आपको प्लस रिटर्न का मतलब होगा यहाँ पे बैटरी निगेटिव। तो यहाँ पे देखो उसके नीचे में आपको दिख रहा है switch B positive low side driver, B positive return, यहाँ भी बैटरी निगेटिव आ गया। डिस्क्रिएट इनपुट, ये भी जो है ये अपना जो कॉन्फ़िगरेबल होता है उसके लिए इनपुट होता है। जैसे मान लो कि कूलेंट लेवल सेंसर या कुछ और भी हमने फ्यूल लेवल सेंसर इसमें आगे आपको देखने को भी मिलेगा। तो उसमें ये जो होता है यहाँ से ये मतलब कि उसका, जैसे इसमें आप देखो discrete input return for configurable output J twenty seventeen, seventeen में देखो क्या है, ये इसमें देखो configurable low coolant switch level. तो ये क्या है, डिस्क्रिएट इनपुट भी होते हैं ना जो निगेटिव होते हैं, और इससे क्या होता है कि जो भी अपना कॉन्फ़िगर किया जाता है तो उसका एक एक पोर्ट का एक एक कनेक्शन होता है। इसमें आप डायरेक्ट कहीं से निगेटिव भी दे दोगे तो कोई अंतर नहीं आता है। उसके बाद में dis disconnect input return, return for configurable, ये अपना जो भी है सेम है। उसके बाद में ये देखो आपको मैं 9 और 10 दिखा रहा हूँ, जिसमें battery positive input fuse and battery positive input fuse, तो ये जो है दोनों जो है बैटरी का पॉजिटिव यहाँ पे फ्यूज के जरिए आते हैं। और उसके नीचे में 11 पॉइंट जो दिख रहा है आपका, इसमें स्टार्टर डिस्कनेक्ट इनपुट, इसमें क्या होता है कि जैसे ये और ये 11 और 22, ये आप दोनों समझो। इसमें क्या होता है कि इसमें से ये परमानेंट जो होता है पॉजिटिव जाता है, और जैसे ही अपना वो जेनसेट स्टार्ट होता है और जैसे ही मैग्नेटिक प्लस बनता है चार्जिंग अल्टरनेटर में, वैसे ही वहाँ से जो फीडबैक आता है वो 11 को जाता है। तो उससे क्या होता है कि 11 पे आप देखो स्टार्टर डिस्कनेक्ट इनपुट यहाँ से हो जाता है, ठीक है। तो ये आपको ये भी समझना, ये आउटपुट देता है 22 से और ये 11 से आउट इनपुट लेता है। F S O relay drive, इसमें क्या है कि मैं आपको अभी रिले का जो के सेवन के एट का कनेक्शन है वो मैं आपको दिखाऊंगा, तो उसमें आपको ये क्लियर हो जाएगा। फ्यूल सोलेनाइड, इसका ये low side fuel shutdown Shut off valve relay coil को ये सप्लाई जाता है। उसके बाद में starter relay driver low side, ठीक है। तो ये जो होता है ये अपना दो चीज़ हो गए। तो अगर मान लो कि ऑयल पंपिंग ड्राइवर, जिसमें मान लो कि ऑयल पंप इलेक्ट्रिक वाला लगा रहता है, उसमें इसका कनेक्शन होता है। और उसके बाद में आप नीचे 17 आपको मैंने दिखाया था कि लो कूलेंट स्विच लेवल इसका ये रहता है। तो अपना उसके नीचे देखो आपको दिख रहा होगा fuel low fuel level switch, ठीक है। तो ये सब जो कॉन्फ़िगर है उसके लिए जो इसको आप हटा नहीं सकते हो, तो इन सब चीज़ों का इसमें रहता ही है। उसके बाद में हम आगे चलते हैं और आपको दूसरा दिखाते हैं। ये आप देख रहे हो J twenty five display connector है, जो कि अपना बेस बोर्ड से अपना वो जो कनेक्शन होता है ये 12 पिन का अपने H M I three two zero में जाता है। तो लोकल स्टेटस ये सारा कुछ जो है ये अपना रिमोट स्टार्ट, मैनुअल स्टार्ट, ये सारा कुछ जो कनेक्शन होता है इसी के ज़रिए। इसमें आपको बैटरी का पॉजिटिव और बैटरी का रिटर्न, ये दो चीज़ आपको समझना है। बैटरी पॉजिटिव रिटर्न और बैटरी पॉजिटिव कौन कौन से। यहाँ पे अपना 11 पे मैनुअल ऑटो का और ये मैनुअल पे ये अपना जो है ये, ये 10 पे मैनुअल का आपको देखना होगा। चलिए हम नेक्स्ट टीवी में चलते हैं और रिले कार्ड आपको दिखाते हैं। ये जो आप देख रहे हो ये अपना 3.3 का बेस बेट बोर्ड कंट्रोल कार्ड है। इसमें अपना देखो ये एफ एस ओ कंट्रोल, ये के एट, के सेवन और के इलेवन है। तो दोस्तों जैसे हम जाते हैं और जैसे ही उसको टच करते हैं तो एक ये अपना लाइट के इलेवन का जल जाता है। तो उसके बाद में आपको ये देखना है, उसके बगल में के सेवन स्टार्टर कंट्रोल, तो इसमें जो है अपने सेल्फ स्टार्टर को कनेक्शन यहाँ से ये वाले से जाता है। उसके बाद में ये आपको F S O fuel solenoid control को जाता है, तो ये अपना इस वाले से के एट रिले से जाता है। और ये अपना के सेवन रिले है। तो के सेवन और के इलेवन जैसे ही आप किसी भी स्थिति में आप जा कर के दबाओगे और के रिले इलेवन रिले आपका ख़राब हो जाएगा, तो इसमें कैन डाटा लिंक फेलियर का अलार्म आ जाता है। इससे क्या होता है कि ये अपना PCC को ऑन कराता है, साथ में ये अपना फीडबैक।
ये अपना क्लियर है। तो आपको इस रिले के में कोई प्रॉब्लम आपको दिख रही हो तो आप मेरा प्रीवियस वीडियो जा कर के देखोगे तो उसमें रिले कैसे काम करता है ये आपको समझ में आ जाएगा। जैसे के एट एफ एस ए कंट्रोल जो होता है, इसमें क्या होता है कि जैसे अपना इंजन स्टार्ट करने के लिए अपना उस पर सप्लाई जाएगा, एक रिले ऑन होगा तो स्टार्टर को और फ्यूल सोलनाइड को, और जैसे ही इंजन स्टार्ट होता है तो अपना ये जा कर के ये अपना के एट जो है उसको कंट्रोल कर लेता है, ठीक है। और ये के सेवन जो है वो अपना स्टार्टिंग के लिए यूज होते हैं। तो आपको इसमें दिख रहा है क्लियर वे में कि कैसे कैसे कनेक्शन है। और इसमें ऐसे ही अपने 3.3 के किसी भी बेस बोर्ड कार्ड को आप देखोगे तो इस टाइप का आपको ये मिलेगा रिले बेस बोर्ड, और उसमें आपको यही कनेक्शन आपको करने होते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मैंने आपको अभी रिले भी दिखा दिया। दोस्तों अभी हमने आपको 3.3 का कंट्रोल सिस्टम का डायग्राम एक्चुअली मैं टीवी कनेक्शन बताया। मैं आपको डायग्राम भी अपलोड करूंगा नेक्स्ट वीडियो में, आपको डायग्राम भी मिल जाएगा 3.3 का और 1302 का। तो मैंने अभी आपको 3.3 का सारा कुछ बताया। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। मैंने एक व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाया है, मैं आपको इस लिंक में नंबर और ये मैंने एक फेसबुक पे भी ग्रुप बनाया है इलेक्ट्रो मैकेनिकल वर्क के नाम से, आप हमको फॉलो कर सकते हैं। और उस पर आप आएंगे तो साथ में मैंने एक कोशिश किया है कि हर बुधवार को आप सभी के साथ मैं एक लाइव ये रखूं। जैसे आप लोग को कुछ प्रॉब्लम आती है, आप लोग कमेंट करते हो, लेकिन मैं आप लोगों को कुछ हेल्प नहीं कर पाता हूं, क्योंकि मैं हम हर टाइम तो उस चीज़ को देख नहीं पाता हूं। कुछ कमेंट्स आते हैं, कुछ अभी जैसे विदेश से भी मान लो श्रीलंका वगैरह से भी या कहीं आउट ऑफ कंट्री से भी आते हैं, तो मैं नहीं कुछ कर पाता हूँ। और मैं कोशिश करता हूँ कि हर बुधवार को एक टाइमिंग में आप लोगों को व्हाट्सएप ग्रुप में या फेसबुक ग्रुप में मैं आपको दे दूँगा और मैं आप लोगों के साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगा। कुछ आप भी हमको सिखाओगे, कुछ आप हमको बताओगे, तो हम लोग लाइव सारे मिल कर के एक घंटे का हम लोग हर बुधवार को क्लास रखेंगे। मैं आपको इसमें एक लिंक भेजूँगा, आप लोग सभी हमारे फेसबुक पे जो हमने ये ग्रुप बनाया है उसमें आप सभी जुड़ जाओ, ताकि इजी वे में मैं जब लाइव आऊँ तो सभी आप हमको देख पाओगे, ठीक है। तो अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगता है लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करो, शेयर करो। तब तक के लिए नमस्कार, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।